एक इच्छाधारी नागिन जिसका नाम था बिस्कन्या, वो अपने बच्चे को जन्म देने के लिए धरती लोक पर पहुंच जाती है। तभी कोख से आवाज़ आती है, माँ हम नागलोक छोड़कर कहाँ जा रहे हैं माँ? तब माँ कहती है, मेरी बेटी हम इंसानों की दुनिया धरती लोक पर जा रहे हैं, सुना है वहाँ बहुत खुशहाली है, मैं तुम्हें वहीं पर जन्म दूंगी। तब बच्चे कहते हैं, पता नहीं माँ, मुझे धरती पर जाने से बहुत डर लग रहा है। तब माँ बोलती है, नहीं मेरी बच्ची, आपको कुछ नहीं होगा, मैं आपकी माँ हूँ, मैं आपको कुछ नहीं होने दूंगी। ये लो मेरी बच्ची, अब हम धरती लोक पर आ गए हैं। वाह, ये तो बहुत ही सुंदर जगह है, मुझे अपने बच्चे को यही जन्म देना चाहिए। अब इच्छाधारी नागिन खुद रहने के लिए एक जगह ढूंढने लगती है। वही एक लालची सपेरा जो हर रोज वही आया करता था naagmoni की तलाश में, उस दिन भी वो वही आया हुआ था और अपनी बीन बजाते हुए वहाँ पहुँच जाता है। साथ में ही वो यज्ञ और हवन करने लगता है, कुछ मंत्र पढ़ते हुए। ओम यं ह्रीं कलिं चामुंडाय विच्चाय नमः। एक बार अगर मुझे naagmoni मिल जाए तो मैं सभी नाग नागिनों को हमेशा हमेशा के लिए अपने कब्जे में कर लूँगा और सभी से एक एक करके naagmoni छीनकर बहुत अमीर हो जाऊंगा। आज तो मुझे लगता है कि naagmoni मिल ही जाएगी। और वो इस तरह ढूंढते ढूंढते इच्छाधारी नागिन के करीब आ जाता है और वो जोर जोर से बीन बजाता है। बीन की धुन सुनकर वो इच्छाधारी नागिन कहती है, ये कैसी आवाज़ है जो मुझे अपनी ओर खींच रही है। इतना बोलते ही इच्छाधारी नागिन सांप में बदल जाता है और सीधा सपेरे के पास पहुंच जाती है। तो सपेरा कहता है, वाह क्या बात है, मेरी सालों की तपस्या आज पूरी हो गई, आखिरकार मुझे इच्छाधारी नागिन मिल ही गई। ए नागिन, अब मुझे तुझसे naagmoni छीन लूंगा और उस naagmoni से मैं जो चाहे वो करूंगा। तो नागिन कहती है, लालची सपेरे मुझे छोड़ दो, मैं गर्भवती हूँ, तुझे बहुत पाप लगेगा, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ रही हूँ, मुझे अपने बच्चे को जन्म देने दो, मेरी समय नज़दीक आ रही है। तब कोख से फिर बच्चा कहते हैं, माँ मुझे लगता है कि आप बहुत परेशान हो, मुझे बहुत घुटन महसूस हो रही है माँ। तब माँ कहती है, नहीं मेरी बच्ची, मैं ठीक हूँ और तुम्हें भी कुछ नहीं होने दूंगी। लेकिन सपेरा नागिन की एक नहीं सुनता है और उस गर्भवती नागिन को बंदी बनाकर घर ले जाता है।
वो नागिन का घर ले जाकर अपने पत्नी को सारी बात बताते हैं। तब ये सुनकर पत्नी कहती है, आपसे बहुत बड़ा पाप हो गया है, आप एक इच्छाधारी गर्भवती नागिन को पकड़ कर लेकर आए हैं, हमारा विनाश तो निश्चित है, आप उसको अभी छोड़ आओ जी, मेरी बात मान लीजिए। तब सपेरे क्रोधित होकर अपने पत्नी से कहता है, इतना सुनहरा मौका मैं हाथ से नहीं जाने दे सकता, तुम जाओ अपना काम करो। उसी समय वहाँ एक सुरेल और जंगली राक्षस आ जाते हैं और आकर ही सपेरे से कहते हैं, ए सपेरे, हमें पता चला है कि तू एक इच्छाधारी गर्भवती नागिन को पकड़कर लेकर यहाँ लाया है। हम लोग उसी का पीछा करते करते यहाँ आए हैं, जल्दी से उसे हमें हवाले कर दो, नहीं तो हम दोनों तुम्हें मार कर खा जाएंगे। उसी समय वही खड़ी सपेरे की पत्नी सब देख लेती है और कहती है, हे भगवान, हमें माफ़ कर दो, मेरे पति से बहुत बड़ा गुनाह हुआ है, मैं अभी जाकर उस इच्छाधारी नागिन को आज़ाद कर देती हूँ। ऐसा कहकर वो नागिन को आज़ाद कर देती है और कहती है, हे नागिन, आप मेरे पति को क्षमा कर दीजिए, उनसे बहुत बड़ी गलती हुई है, वो अपने लालच में आकर आपको पकड़ कर लाए हैं, आप जल्दी से यहाँ से भाग जाइए। आपको पकड़ने के लिए यहाँ एक जंगली राक्षस और सुरेल भी आई हुई है। तब ये सुनकर इच्छाधारी नागिन कहती है, हे भली औरत, तू मेरी जान बचाकर तुमने मेरी बहुत उपकार किया है, इसीलिए मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम्हारे जीवन में कभी दुख नहीं आएगा, कभी धन की कमी नहीं होगी और तुम सदा खुश रहोगे। यह कहकर इच्छाधारी नागिन वहाँ से चली जाती है। लेकिन तभी वो राक्षस और सुरेल उस नागिन को जाते देख लेती है, इसीलिए सपेरे की पत्नी के ऊपर उन लोगों को बहुत गुस्सा आ जाता है और उसको वही मार डालता है। फिर वो दोनों उस नागिन का पीछा करते हुए वहां से चले जाते हैं। इधर सपेरा अपनी पत्नी की मौत होता देखकर दुखी हो जाता है और रोने लगते हैं। सपेरे को अपनी गलती का एहसास हो जाता है, लेकिन वो कुछ नहीं कर पाता। अपनी पत्नी की मौत का बदला जरूर लूंगा और इच्छाधारी नागिन और उसके बच्चे को बचा कर रहूंगा, ये सोचकर उन लोगों के पीछा करने लगता है। वह इच्छाधारी नागिन एक अच्छी जगह पर एक प्यारी बच्चे को जन्म देती है। उसी समय नागिन को एक बूढ़ी औरत नजर आती है और वो बूढ़ी औरत माँ दुर्गा की अवतार होती है। वो नागिन को परेशान देखकर बूढ़ी औरत का रूप लेकर नागिन के सामने आया था।
उसे देखकर नागिन ने कहा, बूढ़ी माँ, आप मेरी बेटी की रखवाली करना, मैं उस राक्षस और सुरेल को देखती हूँ।
ये सुनकर बूढ़ी माँ इच्छाधारी नागिन से कहती है, हे नागिन, तुम चिंता मत करो, तुम्हारे बच्चे अब मेरे पास सुरक्षित है, तुम जाओ और उन लोगों को खत्म करके आओ। नागिन जाकर राक्षस लोगों से कहती है, मेरा पीछा करते करते तुम दोनों यहाँ तक आ गए, अब मेरी कहर से तुम लोग नहीं बचोगे। तब राक्षस बोलते हैं, हे नागिन, वो naagmoni और तेरी बेटी हमें दे दे, वरना हम तुझे और तेरी बेटी को मार डालेंगे। दोनों में खूब बहस हुई और इतना कहते ही नागिन और सुरेल के बीच भयंकर युद्ध होने लगता है। तभी वह सपेरा भी वहां आ पहुंचता है। उतने में वो सपेरा देखता है कि जंगल राक्षस एक तलवार लेकर इच्छाधारी नागिन को मारने के लिए आ रहा है। ये देखकर सपेरा भागते हुए एक कुल्हाड़ी लेकर उस जंगली राक्षस की मुंडी काट देता है और उधर नागिन ने उस चुड़ैल को भी अपनी शक्ति से मार देता है। तभी सपेरा आकर इच्छाधारी नागिन को उसकी भूल के लिए क्षमा मांगती है। हे इच्छाधारी नागिन, मुझे माफ कर दीजिए, मैं लालच में अंधा हो गया था।
तब इच्छाधारी नागिन कहती है।
तुम्हारी लालच की वजह से ही तुम्हारी पत्नी की मृत्यु हुई है, लेकिन तुम्हारी पत्नी की अच्छे गुणों के कारण और मुझे जो उसने मदद की है उसके लिए मैं उसे फिर से जिंदा कर देती हूँ। और बूढ़ी माँ के पास आकर धन्यवाद देती है और अपनी बेटी को लेकर खुशी-खुशी नागलोक चली जाती है।
खुशी खुशी अब वहां से नागलोक चली जाती है।
दोस्तों, अगर आप लोगों को ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो और भी ऐसी स्टोरी देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।